रादे रादे जैमाता की भक्तों आप सभी का स्वागत करती हूँ स्प्रिच्योल ग्यान साधना में और आप सभी से अनुरोद करती हूँ कि स्प्रिच्योल ग्यान साधना को सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल आइकन को प्रेस करती है ताकि आपको नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम चैमाता की रादे रादे भक्तों कैसे हैं आप सभी लोग आशा करते हैं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे बताने के लिए कॉमेंट में चैमाता की रादे रादे अवश्य ही लिखेगा तो भक्तों आज प्रदोश ब्रत है आज कार्तिक बास के क्रिश्न पक्ष का प्रदोश ब्रत है अक्टूबर महीने का आखरी प्रदोश ब्रत है और यह ब्रत दीपवली से ठीक पहले और धन तेरस के दिन जादतर आता है बहुत ही कम ऐसा होता है जो प्रदोश का ब्रत धन तेरस के दिन ना हो वरना प्रतेक वर्ष धन तेरस के दिन ही धन त्रियोदशी के दिन ही प्रदोश का ब्रत किया जाता है और बहुत ही सुन्दर संयोग और बहुत ही बड़ा दिन है आज धन त्रियोदशी का तो सबसे पह मिलने वाला है दिखे एक तो मंगलवार है तो भॉम प्रदोश ब्रत का योग है और दूसरा सबसे वड़ी बात आज धन तेरस धन त्रयोधशी है और साथी प्रदोश ब्रत तो देवों के दे महादेव का ब्रत लक्षमी प्राप्ति और उत्तम स्वास्त प्राप्ति के समय भगवान शिवजी का पूजन करना चाहिए तो प्राता काल इसनानाती से निवरत्त होकर भगवान की चौकी लगाना है तो चौकी लगाएं नहीं तो आप ऐसे ही मंदिर में पूजा कर सकते हैं अपने घर का जो मंदिर है इसके बाद ओमा सहित शिवाय नमा मंत्र का पूजन करना चाहिए गड़ेश जी गौरी शंकर और कार्ति के नंदीश और भगवान का पूजन करना चाहिए और ब्रत का संकल प्लेले संकल प्लेने के बाद पूरे दिन प्रत करने सायकाल मंदिर में जाए और भगवान का पूजन करने के बाद कथा आवश्य करें तो आ पूर्वकाल में एक पुत्रवती ब्रामणी थी उसके दो पुत्र थे बह ब्रामणी बहुत निर्धन थी दैवियोग से उसे एक दिन महर्शी शांडिली के दर्शन हुए महर्शी के मुख से प्रदोश ब्रत में शिव पूजन की महिमा सुनकर उस ब्रामणी नेरिशी से पुझा कराओ इस ब्रत के प्रभाव से तुम्हें एक वर्ष के पश्चात पूर्ण सिद्धी प्राप्त होगी उस ब्रहामणी ने महर्शी शांडिली के बचन सुनकर अपने बालकों के सहत नतमस्तक होकर मुनिके चर्णों में पढाम किया और बोली है ब्रहामण आज मैं आपके दर्शन से धन्य हो गई हूँ मेरे ये दोनों कुमार आपकी शरण में हैं ये शुचिवरत मेरा पूत्र है और ये राजसुत मेरा धर्म पूत्र है ये दोनों बालक आपके सेवक हैं आप मेरा उधार कीजिए उस ब्रहामणी को शर्णा कर चान कर मुनिने मध पूजा करते हुए उन दोनों को चार महीने बीट गए एक दिन रासुत की अनुपस्तिती में शुचिवरत इसनान करने नदी किनारे चला गया और जलक्रीडा करने लगया सैयोग से उसी समयों से नदी की तलटी में चमकता हुओ धन का बहुत बड़ा कलश दिखाई पढ़ा उस धन पूरीद कलश को देखकर शुचिवरत पोहती बिरसन हुआ बै उस कलश को सिर पर रखकर ले आया कलश को भूमी पर रखकर बै अपनी माता से बोला हे माता माता की बास सुनकर शुचिब्रत अत्यंत प्रिसन हुआ परंतु राजसुत ने अपनी असहमती प्रकट करते हुए कहा हे मा ये धन तेरे पुत्र के भागे से उसे प्राप्त हुआ है मैं इसमें किसी प्रकार का हिस्सा लेना नहीं चाहता क्योंकि अपनी किये हुए कर्म का फल मनुश्य स्वयम ही भोगता है इस प्रकार शिप पूजन करते हुए एक ही घर में उन्हें एक वर्ष व्यतीत हो गया एक दिन राजकुमार ब्रहमण के पुत्र के साथ पसंत रितू में वन बिहार करने के लिए गया वे दोनों जब साथ साथ बन में बहुत दूर निकल गए तो उन्हें वहाँ पर सैकडों गंदर्व कन्याएं खेलती हुई दिखाई पड़ी ब्रहमण कुमार उन गंदर्व कन्याओं को क्रीडा रत देखकर राजकुमार से बोला यहां पर कन्याएं बिहार कर रही है इसलिए हम लोगों को अब और आगे नहीं जाना चाहिए क्योंकि यह गंदर्व कन्याएं शीकरी मनुश्यों के मन को मोहित कर लेती है इसलिए मैं तो इन कन्याओं से दूर ही रहूंगा परंतु राजकुमार उसकी बात अंसुनी कर कन्याओं के बिहार इस्तल में निर्वीग भाव से अकेला ही चला गया उन सभी गंदर्व कन्याओं में प्रधान सुन्दरी उस राजकुमार को देखकर मन में विचार करने लगी की कामदेव के समान सुन्दर रूप बाला यह राजकुमार कौन है उस राजकुमार के साथ बातचीत करने की उद्देशी से उस सुन्दरी ने अपनी सक्यों से कहा सक्यों तुम लोग निकट के बन में जाकर अशोग चंपक मौलसरी आदी के ताजे फूल तोड़ लाओ तब तक मैं तुम्हारी पृतीक्षा में यहीं रुकी रहूंगी ने राजकुमार को बैठने के लिए आसन दिया और राजकुमार से वह प्रश्ण करने लगी है कमल के समान सुन्दर नीत्रों वाले आप किस देश के रहने वाले हैं आपका यहां आना क्यों हुँ गंधर्व कन्या की बास सुनका राजकुमार ने उत्तर दिया मैं विधर् में किस उद्देश से आई हैं आप मुझसे क्या कहना चाहती है राजकुमार की बात सुनकर गंधर्व कन्या ने कहा मैं विधर्विक नामक गंधर्व की पुत्री अंशुमती हूं मैं आपको देखकर आपसे बाचीत करने के लिए ही यहां पर सक्यों का साथ छोड़कर रह कहकर उस गंधर्व कन्या ने अपने गले का बहुमूल मुकताहार राजकुमार के गले में डाल दिया बैहार उन दोनों के प्रेम का प्रतीक बन गया इसके पश्चात राजकुमार ने उस कन्या से कहा है सुन्द्री तुमने जो कुछ कहा है वैस्षत्त है लेकिन आप इच्छा से आपका वरण करूंगी अब आप परसो प्राता का लेहीं पराईएगा मेरी बात कभी जूट नहीं हो सकती गंदर्व गन्या ऐसा क्या कर पुना सक्यों के पास चली गई इधर वे राजकुमार भी शुची ब्रत के पास जा पहुचा और उसने अपना सारा ब्रता कह सुनाया इसके बाद बे दोनों घर को लोट गए घर पहुचकर उन दोनों ने ब्रामडी से सभाल कहा जिसे सुनकर वे ब्रामडी भी हर्शित हुई गंधर्व कन्या द्वारा निश्चित किये गए दिन पह राजकुमार शुचिवरत के साथ उसी बन में पहुचा बहां पर भगवान शंकर माता पारबती की सहित प्राजमान थे उन्होंने मुझे अपने पास ब्लाकर कहा प्रत्वी पर राच्युत होकर धर्म गुप्त नामक राजकुमार घूम रहा है शत्रों ने उसके वंश को नश्ट ब्रश्ट कर दिया है बह कुमार सदा ही भक्ति पूर रहे हुए आपके राज को वापस दिला दूंगा आप इस करन्या के साथ 10,000 वर्शों तक सुख भोग कर शिव लोग को चले जाएंगे शिव लोग में जाने पर भी मेरी पुत्री इसी शरीर से आपके साथ रहेगी इतना कहकर गंधर्व ने अपनी पुत्री का विभा रा राज कुमार ने गंधर्वों की सहायता से शत्रों को नैश्ट कर दिया और अपने नगर में प्रविष्ट हुआ इसके बाद मंत्रियों ने राज कुमार को सिंगासन पर बैठा कर उसका राज अविशेक किया अब वे राज कुमार राजसुख भोगने लगा जिस दरेदर ब्रहामणी ने उसका पालन पोशर किया था उसे राज माता की पत पर आसीन किया गया वे शुची ब्रत ही उसका छोटा भाई बना इस प्रकार प्रदोश प्रत में शिव पूजन के प्रभाव से बह दुरलव पद को प्राप्त हुआ चो मनुष प्रदोश काल में अत्वा को श्रबड करता है वह निश्चिती सभी कष्टों से मुक्त हो जाता है और अंत में वह परंपद का अतिकारी बनता है उसे शिव लोग की प्राप्ती होती है जैसे की राजकुमार को हुई बोले गौरी शंकर भगवान की जय तो भक्तों यह थी प्रदोश ब्रत की कथा ज पार्ट करें तो अत्यदिक पुन्यफल की प्राप्ती होती है और अब हम आपको सुनाएंगे भौम प्रदोश ब्रत कथा तो भगतों सब्ता में जितने भी दिन होते हैं और कि जिस दिन भी प्रदोश का ब्रत होता है उसको उसी नाम से पुकारा जाता है जैसी कि आज मंगल प्रदोश ब्रत है आज और मंगल प्रदोश ब्रत को बहुम प्रदोश ब्रत के नाम से भी जाना जाता है चलिए प्रारंब करते हैं कथा सूच जी बोले अब मैं मंगल त्रयोदशी प्रदोश ब्रत के विधी विधान से कहता हूं मंगल वार का दिन ब्याधियों का नाशक है इस ब्रत में एक समय ब्रत्वी को गेहूं और गुड का भोजन करना चाहिए इस ब्रत के करने से मनुष्य सभी पापों बारोगों से मुक्त हो जाता है इसमें किसी प्रकार का संशय नहीं है अब मैं आपको उस बुड़िया की कता सुनाता हूं जिसने ये ब्रत किय वह मोक्ष को प्राप्त हुई अत्यंत प्राचीन काल की बात है एक नगर में एक बुड़िया रहती थी उसके मंगलिया नाम का एक पुत्र था ब्रत को हनुमान जी पर बड़ी श्रद्धा थी वह प्रतेक मंगलवार को हनुमान जी का प्रत रखकर यह था विदी उनका भो इक्षा लेते हैं बे साधू का वीश बनाकर उसके द्वार पर जा पहुचे और पुकारा है कोई हनुमान का वक्त जो हमारी इच्छा पूरी करें जब ब्रत्धा माने यह पुकार सुनी तो बाहर आई और माराज से बोली क्या आग्या है माहराज साधू वेश्दारी हनु मान जी बोले कि मैं बहुत भूखा हूं भोजन करूंगा तो थोड़ी सी जमीन लीप दे ब्रत्धा बड़ी दुभिधा में पढ़ गई अंत में हां चोड़कर प्रात्ना की की माहराज लीपने और मिट्टी खोदने के अतरिकताब जो कहेंगे मैं वैसप करने को तयार हू सादू ने तीन वार परिक्षा लेने के लिए कहा तू अपने बेटे को बुला मैं उसे ओंधा लिटा कर उसकी पीट पर आग जला कर भोजन बनाओंगा ब्रत्धा ने सुना तो पैरो तले की जमीन खिसक गई समझी नहीं आरा कि ये क्या बोल रहे हैं महराज ऐसा कैसे होनी बात कर रहे हैं अब हनुमान जी तो परिक्षा लेने पर तुले हुए थे सो अपनी बात पर अड़े रहे और ब्रद्धा ने जब बहुत देर हो गई उनकी यह बाते सुनते सुनते कि तुबह हार गई उसने मंगलिया को पुकार कर सादू माराज के हवाले कर दिया जलाकर दुखी मन से ब्रद्धा अपनी घर के अंदर जागुसी सादू जब भोजन को बुलाकर जब सादू ने उनको बुलाया कि मंगलिया को पुकारे ताकि बहभी आकर भोजन लगा ले ब्रद्धा में इतनी शक्ति ही नहीं थी वैं आँखों में आश उबर कर कहने मंगलिया बाहर से हसता हुआ घर में दोड़ाया मंगलिया को जीता जाकता देखकर ब्रद्धा को सुखा दाश चरह हुआ मैं सादू माराज की चरणों में गिर पड़ी सादू माराज ने उन्हें अपने असली रूप में दर्शन दिये हनुमान जी को अपने आहन में की कथा सुनी और प्रदोश्क्रत की कथा भी सुनी कथा आपको कैसी लगी पताइएगा जरूर कॉमेंट करके और हाँ यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वैल एकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा ताकि आपको जो भी महत आतियां पर सुनाते हैं शीष गंग अरिधांग पार्वती सदाभी राजत कैलाशी नंदी भ्रंगी निरत करते हैं गुण भाक्तन शिव की दासी शीतल मंद सुगंद पवन बैवैटे हैं शिव अभिनाशी करत गान गंधर्व सब्त स्वराग राग नियति गासी यक्ष रक्ष भैरब जहां डोलत बोलते हैं बनिके वासी कोयल शब्द सुनाबत सुन्दर ब्रमर करते हैं गुण जासी कल्प दुरुम अरुपारी चाते तरु लाग रहे हैं लक्षासी सूरे कांत संपर्वत शोवित चंद्र कांते अपनी वासी छहोरी तूनित भलत रहते हैं पुष्प चड़ते हैं वर्शासी देमुनिजनी की वीर पड़ते हैं निगम्रेत जोनित गासी ब्रहम्मा वेश्नुध्यां अंदरते हैं कचुशिव हमको करमासी रिद्द सिद्द के दाता शंकर सदा अनंदित सुख रासी जिन को सुमिरन सेवा करते छूट जाएं अमक शीफासी तुशूल धर को द्यान निरंतर मन लगाए कर जागासी दूर करे विपदा शिवतन की जनम जनम शिवपद पासी कैलाशी काशी के वासी अब नाशी मेरी सुद लिचो सेवक जान सदा चर नल को आपन जान दरश दीचो तुम तो प्रभु जी सदा से आने अब गुर मेरे सब डकियो अब राद छमा करे शिवी जी किंकर की विंती सुनियो जै भोल degas, जै माता पार्बती की बगवान भोले नात माता पार्बती अपने सभी भक्तों की सभी मनों कामनाय पूर्ण करें जो ये कथा सुनें जो हुंकारा भरे और जो ये कथा कहें उनके समस्त परिवार की रक्षा करें उनके जीवन में धन्त रियो दशी का प्रदोश ब्रत का ये त्योहार बार बार सु वीडियों ये पर समाप्त करते हैं जै माता की रादे रादे भक्तों